हे गाइस, मेरा नाम है anubha, welcome to biology aid. और आज के वीडियो में हम ट्वेल्थ क्लास का बहुत इंपॉर्टेंट लेकिन बहुत ही इजी टॉपिक पढ़ेंगे, incomplete dominance. तो चलिए फिर बिना देर करे लेट्स गेट स्टार्टेड। तो जब हम बात करते हैं incomplete dominance की, तो इसका मतलब इसके नाम से ही हमें समझ में आ रहा है कि डोमिनेंस यहाँ पूरी तरह से नहीं हो पा रही है, इनकम्प्लीट है। उसकी वजह से क्या होता है, आइए देखते हैं। यहाँ NCERT बात करती है एक प्लांट की जिसको हम स्नैपड्रैगन भी बोल सकते हैं, डॉग फ्लावर भी बोल सकते हैं। और साइंटिफिक नेम की अगर बात की जाए तो इसका साइंटिफिक नेम है एंटेरिनम। हमने स्नैपड्रैगन प्लांट की दो वैरायटीज ली, एक जो रेड कलर के फ्लावर्स प्रोड्यूस करती है और दूसरी जो वाइट कलर के फ्लावर्स प्रोड्यूस करती है। और जब हमने इन दोनों को फ्यूज किया तो हमें पिंक कलर के फ्लावर प्रोड्यूस करने वाले प्लांट मिले, यानी कि अपने पेरेंट्स से ये मैच नहीं कर रहे थे। तो ये तो कंफ्यूजन वाली बात हो गई कि ऐसा क्यों हो रहा है। अब इसी चीज़ को अगर हम क्रॉस के फॉर्म में रिप्रेजेंट करें तो मान लीजिए हमने रेड कलर के फ्लावर वाले प्लांट का जीनोटाइप यानी जेनेटिक कॉम्पोजिशन को रिप्रेजेंट किया कैपिटल आर कैपिटल आर से, और वाइट कलर के फ्लावर प्रोड्यूस करने वाले प्लांट के जीनोटाइप को रिप्रेजेंट किया स्मॉल आर स्मॉल आर से। तो इसमें गैमीट्स कौन सी बनेंगी? रेड फ्लावर वाले प्लांट के केस में कैपिटल आर और वाइट फ्लावर वाले प्लांट के केस में स्मॉल आर। इनको फ्यूज करा तो क्या होगा एफ वन जनरेशन में? कैपिटल आर स्मॉल आर, और ये एफ वन जनरेशन में जितने भी प्लांट्स प्रोड्यूस हुए वो पिंक कलर के फ्लावर्स प्रोड्यूस कर रहे हैं। तो ये तो बड़ी अजीब सी बात हो गई। मतलब जो अब तक हमने मोनो हाइब्रिड क्रॉस में मेंडल के पी प्लांट वाला जो क्रॉस पढ़ा था उससे तो बिल्कुल अलग ही बात हो गई। तो यहाँ क्या हो रहा है? क्या जीन्स ब्लेंडिंग शो कर रही हैं? मतलब जैसे मान लीजिए हमने थोड़ा रेड कलर का वाटर कलर ले लिया और थोड़ा वाइट ले लिया और मिक्स कर दिया तो हमें पिंक कलर मिल गया। क्या इस तरह से जीन्स भी बिहेव कर रही हैं वाटर कलर की तरह? पर ऐसा तो नहीं होना चाहिए, क्योंकि लॉ ऑफ सेग्रीगेशन के अकॉर्डिंग जो एलील्स हैं वो ब्लेंडिंग नहीं शो करती हैं, बल्कि एफ टू जनरेशन में वापस से रिकवर हो जाती हैं। तो चलिए फिर हम एफ टू जनरेशन भी निकाल के देखते हैं। तो यहाँ क्या किया, एफ वन जनरेशन के दो प्लांट्स लिए और उन दोनों को फ्यूज करा दिया। इस प्रोसेस को बोला गया सेल्फिंग। तो देखते हैं कि जब ऐसा किया गया तो क्या हुआ। यहाँ पे क्रॉस किया गया तो गैमीट्स बने, एक कैपिटल आर एक स्मॉल आर। दूसरे प्लांट के भी सिमिलर ही गैमीट्स बनेंगे। चलिए अब फटाफट बनाया प्यूनेट स्क्वायर और एक तरफ लिखा पहले प्लांट की गैमीट्स यानी कैपिटल आर स्मॉल आर, दूसरी तरफ लिखा है दूसरे प्लांट के गैमीट्स को यानी कैपिटल आर स्मॉल आर। तो पहले बॉक्स में हमें क्या मिलेगा? कैपिटल आर कैपिटल आर, दूसरे में कैपिटल आर स्मॉल आर, तीसरे में कैपिटल आर स्मॉल आर और फोर्थ में स्मॉल आर स्मॉल आर।
अब इनके फिनोटाइप्स क्या होंगे, यानी ये क्या फिजिकल कैरेक्टर शो कर रहे होंगे, देखते हैं। पहला कैपिटल आर कैपिटल आर, यानी ये रेड फ्लावर्स प्रोड्यूस कर रहा होगा। कैपिटल आर स्मॉल आर, यानी ये दोनों पिंक फ्लावर्स प्रोड्यूस कर रहे होंगे। और लास्ट वाला small R small R white colour के फ्लावर प्रोड्यूस करेगा। तो यहाँ हम क्या देख पा रहे हैं कि जो पेरेंटल जनरेशन में हमने प्लांट्स लिए थे वही सेम फिनोटाइप हमें एफ टू जनरेशन में दोबारा देखने को मिलता है। इसका मतलब ब्लेंडिंग तो नहीं हुई। फिर क्या हुआ? हुआ ये था कि जो कैपिटल आर एलील था वो स्मॉल आर एलील पे पूरी तरह से डोमिनेंट नहीं हो पाया, यानी इनकम्प्लीटली डोमिनेंट हुआ, और इसलिए हमें एक इंटरमीडिएट यानी दोनों पेरेंट्स के कहीं बीच का कैरेक्टर देखने को मिला, न रेड न वाइट बल्कि पिंक। अच्छा चलिए अब हम बात कर लेते हैं एफ टू जनरेशन के रेशियो की। तो चलिए फिनोटाइपिक और जीनोटाइपिक दोनों ही रेशियो निकाल लेते हैं, यानी कि red ratio pink ratio white कितने हैं? रेड है एक, पिंक है दो और वाइट है एक, यानी one is to two is to one. ऐसे ही जीनोटाइपिक रेशियो की बात करते हैं तो capital R capital R ratio capital R small R ratio small R small R, तो ये कितने हैं? देखिए one is to two is to one, right. वही यहाँ लिख देते हैं कि one is to two is to one. तो यहाँ हमें फिनोटाइपिक रेशियो और जीनोटाइपिक रेशियो दोनों ही सेम मिल रहे हैं, जबकि पी प्लांट वाला जो मेंडल का एक्सपेरिमेंट था मोनोहाइब्रिड क्रॉस वाला, उसमें हमने देखा था कि फिनोटाइपिक रेशियो होता है थ्री रेशियो वन और जीनोटाइपिक होता है one is to two is to one. तो ये भी एक पॉइंट incomplete dominance का यहाँ पे मेंडल के क्रॉस से डिफरेंस शो करता है। तो ये तो हमने पढ़ा incomplete dominance in the case of snapdragon plant. एक और प्लांट है जो कि incomplete dominance शो करता है, mirabilis jalapa, जिसका कॉमन नेम है 4' o clock plant. ये इसका दूसरा एग्जाम्पल है। तो चलिए एक बार फटाफट हम रिवाइज कर लेते हैं अब तक हमने क्या पढ़ा है incomplete dominance के बारे में। तो इसके जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो है, पहली बात व्हाट इज incomplete dominance. तो ये एक फिनोमेना है जहाँ पे एफ वन जनरेशन अपने पेरेंट्स के बीच का यानी इंटरमीडिएट कैरेक्टर शो करती है। दूसरी बात, ये क्यों होता है? क्योंकि यहाँ पे जो डोमिनेंट एलील है वो रिसेसिव एलील के ऊपर पूरी तरह से डोमिनेंट नहीं हो पा रहा है। तीसरी बात, incomplete dominance में फिनोटाइपिक रेशियो मेंडल के मोनोहाइब्रिड रेशियो से डिफरेंट होता है। कैसे? मेंडल के केस में फिनोटाइपिक रेशियो होता है थ्री रेशियो वन और incomplete dominance के केस में फिनोटाइपिक रेशियो होता है one ratio two ratio one और जीनोटाइपिक रेशियो भी one ratio two ratio one होता है। इसके अगर हम एग्जाम्पल की बात करें तो Snapdragon प्लांट, जिसका दूसरा नाम है डॉग फ्लावर प्लांट और साइंटिफिक नेम है एंटेरिनम।
और दूसरा एग्जाम्पल है mirabilis jalapa. तो अगर आपको इतना समझ आ गया है तो एक क्वेश्चन मैं आपको सॉल्व करने के लिए दे रही हूँ। इसमें आपको ये बताना है कि incomplete dominance में फिनोटाइपिक और जीनोटाइपिक रेशियो क्या होता है। और अगर आपको टॉपिक समझ आ गया है तो बहुत ही ईजिली आंसर कर लेंगे। इसका आंसर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगी, तो आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। और अगर आप biology aid के बाकी टॉपिक्स पे भी वीडियोस एक्सप्लोर करना चाहते हैं तो आप चैनल के होम पेज पे जाके चेकआउट कर सकते हैं। वहाँ मैंने क्लास वाइज और चैप्टर वाइज प्लेलिस्ट अरेंज करी हुई है। And that is it for today's video. Thank you so much for watching, and until the next time, stay curious.